सभी दोस्तों को नमस्कार। मार्केट की बात करते हैं, शेयर बाजार की बात करेंगे, R V N L की बात करते हैं, Rail Vikas Nigam Limited की बात करेंगे। रेलवे कंपनी है और स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी रही है। क्यू वन के नतीजों की बात करेंगे दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस के दोस्तों, जिनका निवेश है, इन्वेस्टमेंट है R V N L में, तो पिछले दो तीन साल की बात करते हैं तो एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है ये। आ, एक साल का जो रिटर्न है तीन सौ तैंतीस तीन सौ परसेंट से ज़्यादा का है दोस्तों। इसके क्यू वन के नतीजों का अपडेट आने वाला है, जो परफॉर्मेंस होगी आगे तीन महीना उसी तरह से शेयर कारोबार करेगा। स्टॉक प्राइस पाँच सौ के ऊपर है, पाँच सौ सैंतीस के आसपास इस वक्त कारोबार कर रहा है और जो नतीजे आए हैं उसका रिएक्शन दिख रहा है स्टॉक प्राइस में, ऊपर की तरफ से स्टॉक गिर गया है, चार से पाँच परसेंट नीचे की तरफ कारोबार कर रहा है। तो नतीजों को चेक कर लेते हैं और ये फाइनेंशियल रिजल्ट है। नतीजों को चेक कर लेते हैं, ये फाइनेंशियल रिजल्ट है। स्टैंड ऑन बेसिस पर बात करते हैं तो चार हज़ार चौंसठ करोड़ का रेवेन्यू का इनकम आया है, छः हज़ार सात सौ करोड़ का इससे पहले क्वार्टर में था, पाँच हज़ार चार सौ छियालीस करोड़ का साल भर पहले था। तो रेवेन्यू कम हुआ है। अदर इनकम को प्लस करके देखते हैं, total income चार हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ का है, छह हज़ार नौ सौ उन्यासी करोड़ का इससे पहले क्वार्टर में था, पाँच हज़ार सात सौ छब्बीस करोड़ का साल भर पहले था। तो सालाना एक तरह से ग्रोथ कम रही है। अब की बार total income घट गया है R V N L का। और नेक्स्ट नंबर की बात करते हैं, Expenses की बात करते हैं, खर्चे की बात, चार हज़ार बत्तीस करोड़ का Expenses का अपडेट है और चार हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ का इसका इनकम है। कंपनी को प्रॉफिट है। बात करते हैं net profit loss for the period दो सौ सत्रह करोड़ का है, चार सौ तैंतीस करोड़ का इससे पहले क्वार्टर में था, तीन सौ तैंतीस करोड़ का साल भर पहले था। तो मुनाफा भी कम रहा है, total income भी कम रहा है। तो एक तरह से ये खराब नतीजे पेश किए हैं R V N L ने और इसका earning per share one point zero four का है, टू पॉइंट ज़ीरो एट का इससे पहले क्वार्टर में था, वन पॉइंट सिक्स ज़ीरो का साल भर पहले था। तो ये क्यू वन का रिजल्ट है दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस का। खराब नतीजे पेश किए हैं, खराब नतीजे पेश किए हैं, झटका दिया है एक तरह से इस क्वार्टर में। total income में भी कमी आई है और मुनाफा भी कम आया है दोस्तों। नतीजों के बाद शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। तो जो निवेशकों के पास R V N L है, नेक्स्ट थ्री मंथ ये स्टॉक में थोड़ा बहुत दबाव देखने को मिल सकता है दोस्तों। और जिन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रखा है तो अपना डिसीजन करें, फैसला करें क्या करना है R V N L में। तो ये क्वार्टर में इसमें दबाव देखने को मिल सकता है R V N L में और नेक्स्ट क्वार्टर के नतीजे अच्छे होंगे तब स्टॉक में फिर हलचल बढ़ सकती है दोस्तों। ये R V N L का लेटेस्ट अपडेट है, क्यू वन दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस के नतीजों का अपडेट है।